डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा रखता हूं आप सब बढ़िया होंगे। आज ज़्यादा इंट्रोडक्शन में टाइम वेस्ट न करते हुए हम डिस्कस करने वाले हैं वेद पुरुष के बारे में, जो कि कल जो हमने लेक्चर किया था, वो जो लेक्चर है उस लेक्चर के आगे वेद पुरुष मतलब सांग उपांग जो अंग होते हैं वेद पुरुष के, उन अंगों में क्या-क्या चीजें होती हैं, तो उसका वर्णन हम आज करेंगे। साथ ही में we will also discuss about the sutras that are given in Indian Vedas. So dear students, let's not waste time and dive into the deep knowledge of Veda. दोस्तों, हमने आगे के लेक्चर में देखा था कि वेद, वेद कहाँ से आए हैं, वेद उसकी उत्पत्ति कैसे हुई। तो वेदों की उत्पत्ति ब्रह्मन मतलब जो हमने नारायण विष्णु का एक स्वरूप देखा था, उनके श्वास मतलब उनके ब्रीथ से आई है। अब वो ब्रीथ से जो वेद आए हैं, वो वेद जो है उन वेदों के अलग-अलग छह अंग होते हैं। अंग मतलब जैसे यू ऑल नो दिस कि अगर हमारा बॉडी है तो बॉडी को चलाने के लिए बॉडी के पार्ट्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई भी पार्ट मिसिंग होता है तो हम वीक पड़ जाते हैं। वैसे ही वेद के ये छह VEDANG जो है, ये VEDANG जो है उनका अंग बोला जाता है, इसीलिए क्योंकि वो वेद पुरुष, अगर हम उसको suppose like in algebra we take suppose estimates assumptions, वैसे ही यहाँ भी हमें अज्यूम अगर करें कि वेद पुरुष एक पुरुष के जैसा एक ह्यूमन फॉर्म है, तो उस ह्यूमन फॉर्म के अंदर आप देख सकते हो कि अगर ये एक वेद पुरुष है तो इस वेद पुरुष के आंखें जो है, उनकी आंखें जो है वो ज्योतिष है। अब ज्योतिष का मतलब सिर्फ और सिर्फ एस्ट्रोलॉजी नहीं होता, यहाँ पे ज्योतिष का मतलब है astronomy also and astrology also. आंखें जो है वो ज्योतिष है। फिर उनके कान जो है वो निरुक्त है, जिसे हम एटिमोलॉजी से एसोसिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट इज हिज नोज, जो कि है शिक्षा। अब शिक्षा जो है education, you know this, it's ज्ञान। तो ज्ञान जो है वो नाक से एसोसिएटेड होता है। व्याकरण ग्रामर जो है वो उनके माउथ मतलब मुंह से एसोसिएट होता है।
साथ ही में उनके हाथ जो है वो कल्प मतलब रिचुअल्स, कर्म करने के लिए जो यूज होते हैं उससे वो एसोसिएट करता है। And then comes the last part which is your legs, your feet, वो है छंद। छंद का मतलब है मीटर। अब मीटर मैं आपको अगर समझाऊं तो जैसे आप लोगों ने शायरी सुनी होगी, आप लोगों ने कविताएं सुनी होगी, तो उसमें जो A B A B metres हम बोलते थे, जैसे किसी में आ गया चला गया, तो ये गया गया जो है, जो दोनों में रिपीट हो रहा है, वो एक मीटर बनाता है, है ना। तो संस्कृत में भी आप अगर वेद पढ़ोगे तो वेद में श्लोक है, श्लोक है, स्तोत्र है, सूक्त है, अष्टक है, ये सब जो भी है, ये सारे हिम्स जो है, ये स्तोत्र, स्तुति, इन सब में एक मीटर होता है। मतलब उसको पढ़ने का एक सिंपल मटेरियल अवेलेबल है, एंड that is छंद ज्ञान। और ये छंद ज्ञान जो है वो बॉडी का सिक्स्थ पार्ट है। मतलब अगर मैं आपसे फिर से रिवाइज कराने की बात करूं तो जो फेस है वो फेस के स्ट्रक्चर में U WILL find कि आंखें जो है वो ज्योतिष है, कान जो है वो निरुक्त है, मुंह जो है माउथ वो जो है वो व्याकरण है, फिर नाक जो है वो शिक्षा है, हाथ जो है वो कल्प है, और पैर जो है वो छंद है। छंद मतलब मीटर। अब ये सब चीजें वेदों के छह अंग क्रिएट होते हैं और इन्हीं छह अंगों को VEDANG बोला जाता है और इन्हीं VEDANG को सांगोपांग भी कहा जाता है। सांगोपांग का मतलब है छह अंगों का होना। अब इनका ना होने से हमारे वेदों पे क्या असर पड़ता है, तो सपोज अगर आपके पास ज्योतिष है, आपके पास व्याकरण है, आपके पास छंद है, कल्प है और आपके पास निरुक्त है, परंतु आपके पास अगर व्याकरण नहीं है तो क्या आपकी दशा हो सकती है इज कि आप बिना व्याकरण के वो संस्कृत के वोकेबुलरी लर्न ही नहीं कर पाएंगे। वैसे ही अगर आपने श्लोकों को लर्न कर दिया है ना, जैसे हम कोई अपना दोस्त होता है बाथरूम सिंगर और वो जैसा तैसा बेसुरा गाना गाता है, है ना, वो हमें पता कैसे चलता है कि उसने बेसुरा गाया, क्योंकि हम भी तो ट्रेंड नहीं है, हमने भी किसी को सुन सुन के ये हमारे दिमाग में बैठा है। Basically music is based on छंद। म्यूजिक के अंदर लय जो है वो छंद है और ये जो छंद है वो मीटर जो है उसी के कारण हमें कोई व्यक्ति सुरीला और कोई व्यक्ति बेसुरा लगता है। तो ये एक एक अंग का बहुत रेलेवेंस है। अगर इनमें से कोई भी अंग मिसिंग है तो समझ लो वेद पुरुष ठीक से चल पाएगा नहीं।
नेक्स्ट, ये तो हुआ वेद पुरुष का कॉन्सेप्ट। इसके बाद आता है कि ये वेद पुरुष जो है, इनके जो वेद, ये जो वेद है, ये वेदों की छह फिलोसॉफीज है, दर्शन जिसको बोलते हैं। तो छह अलग-अलग प्रकार के दर्शन होते हैं। पहला होता है न्याय दर्शन, दूसरा होता है वैशेषिका दर्शन, तीसरा है सांख्य दर्शन, चौथा है योग दर्शन, पांचवा है यज्ञ कर्म पूर्व मीमांसा, इसका दर्शन है, उत्तर मीमांसा और ज्ञान और वेदांत, उपनिषद और आरण्यक। इस तरह से छह दर्शन है, अलग-अलग प्रकार की फिलोसॉफीज है। सूत्र जो होता है, है ना, हमने बहुत बार सुना है कि ये सूत्र है। अब सूत्र का मतलब क्या होता है? अगर मैं आपको बहुत सिंपल हिंदी में कहूं तो सूत्र, सूत्र जिसको तोड़े तो पता चलता है कि सूत्र का मतलब है थ्रेड, मतलब एक डोरी। अब डोरी जो है, ये सूत्र जो है, वो एक वेल कनेक्टिंग लिंक है हमारी वेद के साथ। अब ये सूत्र जो है, ये हमें इजीली चीजों को लर्न करने में मदद करते हैं। जैसे हम लोग बहुत बार बोलते हैं ना कि तमसोमा ज्योतिर्गमय, तो ये सब सूत्र हो गए। मतलब कि in English if you say तो this sutras are like phrases, but this phrases form a very meaningful important statements. तो ये जो फ्रेजेस है, ये फ्रेजेस को वेदों में बोला जाता है सूत्र। अब हम अंडरलाइन पहले करेंगे क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। पहले तो वेदों के छह दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिका दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, पूर्व मीमांसा यज्ञ कर्म, उत्तर मीमांसा ज्ञान और वेदांत, उपनिषद और आरण्यक, ये सब उनकी छह दर्शन मतलब फिलोसॉफीज है। अभी हम पढ़ रहे हैं सूत्र। तो सूत्र क्या है? सूत्र is a part of Vedas. ये क्या करता है? इसका लिटरल मीनिंग होता है thread, which is easy to understand, easy to communicate and to remember and recall. कुछ कुछ चीजें हैं, जैसे कहावत हम बोलते हैं तो कहावत एक छोटा सा हिस्सा होता है जो हमें याद रह जाती है। उसी प्रकार सूत्र भी छोटे-छोटे हिस्से हैं, छोटे-छोटे फ्रेजेस हैं जो इजीली याद रह जाते हैं। अब इसके अंदर, सूत्र के अंदर लोगों ने, लोगों ने मतलब गुरुओं ने, टीचर्स जो ऋषि मुनि थे, उन्होंने अपने अपने जो भी शिष्यों थे उनको अलग-अलग कमेंट्रीज, क्रिटिसिज्म्स और उसका यूज करने के तरीके बताए थे। इसके अंदर सबसे रेलेवेंट एंड सिग्निफिकेंट कौन से सूत्र है जो हमें पता होते हैं या हमने सुने होते हैं, तो उनके अंदर आते हैं पहले ब्रह्म सूत्र बाई मुनि वेदव्यास, योग सूत्र बाय पतंजलि, है ना, आपने सुना है योग गुरु पतंजलि, मतलब योग सूत्र लिखने वाले ऋषि पतंजलि। उसके बाद गृह्य सूत्र, श्रौत सूत्र, शुल्व सूत्र एंड धर्म सूत्र गिवन बाय जैमिनी। ये सारे ऋषि मुनि ने मिलके अपनी अपनी कमेंट्रीज लिखी और उन्होंने कुछ सूत्र लिखे। उन्हीं सूत्रों के बेसिस पे हम लोग आज तक सरवाइव करते हैं। हम लोग आज तक वेद को समझने की जो क्षमता है वो इन्हीं सूत्रों से आती है। अब यहाँ पे एक पार्ट आता है कि वेदों को क्या कहा जाता है। तो वेदों को जेंडर न्यूट्रल कहा जाता है, मतलब अपौरुषेय। क्यों अपौरुषेय? अपौरुषेय इसलिए क्योंकि उसका कोई स्थित आकार नहीं है। वेद जो है उनका कोई स्थित आकार नहीं है। अभी मैंने आपको जो VEDANG समझाए ना, सांगोपांग जिसको मैंने कहा, वो सांगोपांग एक फॉर्म हमने सोचा हुआ है। जैसे we we ourselves have manifested God into various forms. जैसे हमने उस निराकार ब्रह्म को, है ना, निराकार ब्रह्म मतलब भगवान को हमने अलग-अलग आकार दिए हुए हैं कि इनका ऐसा फेस होगा, इनके हाथ ऐसे होंगे, इनके पैर ऐसे होंगे, ये ऐसे दिखते होंगे। ये हमारी कल्पनाएँ हैं। दिस आर आर होप्स के ऐसा एक्सपेक्टेशंस है हमें कि वो इस प्रकार से दिखते होंगे, जबकि इन रियलिटी जो भगवान का, जिसको ब्राह्मण बोलते हैं, उसका कोई मैनिफेस्टेड फॉर्म होता नहीं है, मतलब प्रिस्क्राइब्ड कोई फॉर्म नहीं है। अब यहाँ पे लिखा है it's unmanifested form and you can say कि breath does not have a shape, breath does not have a form. तो आप ये समझ सकते हैं कि इन ब्रीथ में से जो वेद निकले हैं वो वेदों का भी कोई आकार नहीं होता। इसीलिए वेदास को कहा जाता है इमॉर्टल एंड अपौरुषेय। अब कहा यह जाता है कि जिस तरह ब्रह्मन जो है उनके कोई फॉर्म नहीं है, उनके कोई शेप नहीं है, तो जिसका कोई फॉर्म कोई शेप ना हो उसका एग्जिस्टेंस तो माना जाता है, पर उसका एंड कभी पता नहीं चलता। उसी तरह से वेदों में ये लिखा गया है कि वेदों का भी कोई फॉर्म नहीं है, कोई शेप नहीं है, इसी वजह से वेद जो है वो न दिखते हैं पर उन्हें फील किया जा सकता है और उनका कोई अंत नहीं है। That is the reason why जो धर्म सनातन है वो वेदों पर डिपेंड करता है, क्योंकि सनातन का मतलब है the one which does not have a starting point and the ending point. It is just a birth given from such a figure which is unmanifested. मतलब जो खुद निराकार है उस वही निराकार को जन्म दे सकता है। अब यहाँ पे आपको ये समझना जरूरी है कि वेद किस प्रकार से घूमते हैं। तो वेद घूम रहे थे इन द फॉर्म ऑफ शब्द इन द स्काईज, मतलब ये वर्ड्स की तरह स्काई में, ये गैलेक्सी में रोटेट करते हैं स्वर के फॉर्म में। मैंने कल भी बोला था स्वर के फॉर्म में, और इन्हीं स्वर के फॉर्म में वो हमें मिले हैं। कैसे? थ्रू ऋषि मुनीस। ठीक है, अब जो निराकार है उसको प्रलय भी, मतलब the end day also does not destroy. तो ब्रह्मन को कोई डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता, तो अगर ब्रह्मन को कोई डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता तो वेदों को भी कोई डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता। अब ये वेद ऋषि मुनि तक जब पहुंचे तो वो लोग ने क्या किया? ऋषि मुनि ने वेदों को बनाया नहीं, उन्होंने वेदों के जो मंत्र थे वो मंत्र के वो दृष्टा बने। क्या बने? दृष्टा बने। और दृष्टा का मतलब है to look at, to observe. अब वो ऑब्जर्वेशंस लेकर उन्होंने उसको श्रुति और स्मृति में डिवाइड कर दिया। ठीक है, ये आपके लिए समझना बहुत जरूरी है। ऋषि मुनियों ने क्या किया? उन्होंने वेद लिखे नहीं है, उन्होंने वेदों का ज्ञान प्राप्त किया है from the galaxy, from the words, the शब्द, द स्वर यू कैन से। और उन स्वरों को उन्होंने बद्ध करके फिर जो बनाया वो जो है तो उन्हें मंत्र के दृष्टा माने जाते हैं। मतलब they have authorised knowledge of Vedic. वो वेदों को जानते हैं पर वेदों को बनाने वाले वो नहीं है। द्वापर युग आया। द्वापर युग में क्या हुआ कि जब श्री कृष्ण का जन्म होने वाला था उससे पहले ऋषि वेदव्यास, अब ये नाम आपने सुना है, महाभारत के रचयिता वेदव्यास, उनका real name was not Ved Vyas, उनका नाम क्या था? श्री कृष्ण द्वैपायन व्यास। ये उनका असली नाम था, कृष्ण द्वैपायन व्यास। पर वेदों के बारे में, वेदों के बारे में और वेदों को लेकर उन्होंने जो चीजें बनाई तो उस कारण से उन्हें वेद व्यास कहा गया। वेद वैसे तो एक ही था पूरा, उसके चार हिस्से किए गए। अब ये चार हिस्से कैसे हुए इसके बारे में भी मैं आपको बताता हूं कि जैसे वेद व्यास ने अपने एक ऋषि जो शिष्य थे, पहले ऋषि, उन्हें उन्होंने ऋग्वेद का ज्ञान दिया। फिर अपने वैशंपायन ऋषि को उन्होंने यजुर्वेद का ज्ञान दिया।
सामवेद का ज्ञान उन्होंने जैमिनी ऋषि को दिया और अथर्ववेद का ज्ञान उन्होंने सुमंत ऋषि को दिया। इस तरह से उन्होंने चार वेदों को चार शिष्यों में बांट दिया। क्यों बांटा? द रीजन वॉज कि by the upcoming of Kalyug he knew the limitations of human body and he also came to know that people won't remember even one Ved at a stretch. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने वेदों को इस तरह से तोड़ा कि लोग एक वेद का ज्ञान उनके इस शिष्य से प्राप्त कर सकते हैं और अगर चतुर्वेद का ज्ञान प्राप्त करना है तो चारों दिशा में जो चार ऋषि हैं उनसे वो चतुर्वेद का ज्ञान भी प्राप्त कर सकते हैं if they want to. Vedvyas ऋषि को क्या माना जाता है? वेदव्यास ऋषि जी को माना जाता है he was incarnation of Lord Vishnu. और उन्होंने क्या किया, he knew the limitations of a man in Kalyug. तो उन्होंने अपने चार शिष्यों को, उन्होंने अपने चार शिष्यों को अलग-अलग वेदों का ज्ञान दे दिया और वो ज्ञान आप यहाँ से भी देख सकते हैं। ऋग्वेद का पहले ऋषि, यजुर्वेद का वैशंपायन ऋषि, सामवेद का जैमिनी ऋषि और अथर्ववेद का सुमंत ऋषि। डियर स्टूडेंट्स, ये आपके लिए VEDANG को समझना, वेद पुरुष को समझना और ये कौन से ऋषि थे जिन्होंने अलग-अलग वेदों का ज्ञान प्राप्त किया, ये बहुत जरूरी है। अगर आप वेदों को मैनेजमेंट की दृष्टि से पढ़ रहे हैं तो ये आपको समझना बहुत जरूरी है। Vedvyas ji as a CEO thought that now it would be very difficult for me to teach everything to everybody. What he did was delegation of authority along with assigning of powers and also giving right, जिसको power of attorney बोलते हैं, giving right to somebody to act on his behalf. ये मैनेजमेंट की बात है। दोस्तों, हमने पढ़ा था वेद, वेद के बारे में VEDANG मतलब उसके अंग जो है। Now we have the classification कि उन VEDANG के अंदर फिर हमने सूत्र देखे। सूत्र के बारे में मैंने ये कहा कि सूत्र फ्रेजेस होते हैं जो कि हमें जीवन जीने की अच्छी सी एक पद्धति दिखाते हैं। अब ये पद्धति में किसने कौन से सूत्र दिए और उन सूत्रों के अंदर क्या-क्या चीजें कवर होती है और उसका मेन आइडियोलॉजी उस इस फिलोसॉफी के पीछे क्या है, that is what I am going to teach you in this part.
Now see, हमने जब सूत्र के बारे में पढ़ा तो मैंने आपको छह सूत्र बताए थे। अब उसमें सूत्रों के नाम कुछ इस प्रकार थे: न्याय सूत्र मतलब कि न्याय दर्शन, वैशेषिका दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, पूर्व मीमांसा दर्शन जिसको कर्म दर्शन बोला था, और लास्ट था उत्तर मीमांसा जिसे वेद वेदांत कहा जाता है। बेसिकली दर्शन means philosophies and philosophies means school of thoughts. Now see, you all know this कि जिस प्रकार से व्यक्ति बदलते हैं उस प्रकार से उनकी साइकोलॉजी और फिलोसॉफी दोनों बदलती है। इसी प्रकार जब ऋषि गौतम ने सबसे पहला सूत्र लिखा तो वो था न्याय सूत्र। अब ये न्याय सूत्र के अंदर गौतम ऋषि ने न्याय मतलब लॉ, अब लॉ के बारे में उन्होंने खास करके क्या लिखा कि how to get into the art and science of debate, मतलब कैसे आर्ग्यू करना है, तर्क विद्या जिसको कहते हैं हिंदी में, तर्क विद्या। तर्क कैसे जीतना चाहिए, how to win an argument, how to get into the art of तर्क, मतलब the art of sutras, the art of न्याय। ये बात जो है वो गौतम ऋषि ने न्याय सूत्र में बताई। The second sutra which was Vaisheshika Sutra, which comes under the Vaisheshika Darshan, was given by Kand Rishi. अब कंद ऋषि जो है इन्होंने वैशेषिका सूत्र दिया। What is Vaisheshika Sutra? Sankhya Sutra, Yoga Sutra, पूर्व मीमांसा, इन सब के सेंट्रल आइडियोलॉजीज क्या है? तो dear students, I have written the basic crux of this. आपको अगर मैं दिखाऊं तो न्याय सूत्र जो है, न्याय सूत्र जो है पहला वो है आर्ट और साइंस ऑफ डिबेट, जिसको तर्क शास्त्र कहा जाता है। You might have heard of the stories of Akbar Birbal, you might have heard the stories of Tenali Raman. तो तेनाली रामन जो थे वो न्याय सूत्र में बहुत पावरफुल थे। समटाइम्स अगर आपको कुछ चीजें ना भी पता हो, पर यदि आपका आर्ग्यूमेंटिव आर्ट जो है वो बहुत पावरफुल हुआ ना, तो भी आप लोगों के सामने एक ल्यूक्रेटिव पोजीशन पे खड़े रह सकते हैं। ये तर्क विद्या है। जैसे आजकल के हम जैसे लोगों में ही ये तर्क की एक आदत सी पड़ गई है। कोई हमसे कहता है कि ये भगवान का काम करो, तो हम सीधा पूछते हैं इसके, इसका क्या फायदा।
इससे क्या मिलेगा? तो ये पूछने पर सामने वाला व्यक्ति रुक जाता है, वो कुछ बताता नहीं है, है ना। तो ये तर्क की बात है। हम अगर चीजों के अंदर क्या उसका क्रक्स है उस पे अगर हम सवाल करने लगे और उन सवालों के बेसिस पे हम डिबेट करने लगे, इस पूरे ही डिबेटेबल फिलोसॉफी को कहा जाता है न्याय सूत्र, जो दिया था गौतम ऋषि ने। फिर आता है वैशेषिका सूत्र। अब ये वैशेषिका, द वर्ड विशेषक, उससे बना है वैशेषिका सूत्र। वैशेषिका सूत्र का मेन समरी क्या है? नेचर ऑफ सोल। ये सूत्र कहते हैं कि हमारा जो आत्मा है वो एक परमाणु की तरह एक एटम है जिसे हम काट नहीं सकते, जिसे हम तोड़ नहीं सकते, जिसे हम मिटा नहीं सकते। तो नेचर ऑफ सोल जो वैशेषिका सूत्र ने दिया है वो ये है कि आत्मा जो है उसका कोई तोड़ नहीं है, उसका कोई जोड़ नहीं है, उसे ना काट सकते हैं ना ही उसे हम कुछ और प्रोसेस कर सकते हैं, जिसको भगवत गीता में बहुत अच्छे से एक श्लोक के द्वारा दिया गया है, नैनम छिंदंती, ऐसा एक पूरा श्लोक है। The third point over here, the third sutra over here is Samkhya Sutra, जिसको सांख्य सूत्र भी बोला जाता है। Sankhya, the word itself suggest numerical, संख्या, हाँ, उसके बाद आता है सांख्य। तो सांख्य क्यों बोला? क्योंकि ये अप्रोच जो है पढ़ने की, ये एक ड्यूअलिस्टिक अप्रोच है जिसके अंदर ये कहा जाता है कि पृथ्वी में सर्जन होता है दो लोगों के मिलने से, इसमें एक है पुरुष और दूसरी है प्रकृति। ये पुरुष प्रकृति का जो सूत्र है वो दिया गया है सांख्य सूत्र में। तो this is the third type of philosophy. The fourth philosophy given over here is Yoga Sutra. My dear students, this Yoga Sutra was given by Rishi Patanjali. और ये पतंजलि ऋषि ने क्या गाइडलाइंस दी है, उन्होंने कोई मतलब जिस तरह हम पढ़ते हैं ना, we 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 have seen कि पतंजलि मतलब हमें लगता है कि इस तरह टेढ़े मेढ़े होकर बैठने को आसन कहते हैं, वो आसन दिए गए हैं, कैसे बैठना है, कैसे हमारी ही लाइफ को मीनिंगफुल पर्पसफुल बनाना है। If I ask you how do you make your life purposeful, तो इसका आंसर होता है sir by being helpful to others. बेटा जब हम खुद को ही नहीं संभाल पा रहे तो दूसरों को क्या हेल्प करेंगे? अगर ये पॉइंट आ गया कहीं किसी दिन, तो ये योग सूत्र है जो तुम्हें पहले स्वस्थ बनाता है और उसके बाद में तुमको इस, इस तरह स्वस्थ बनाता है कि तुम सोसाइटी के लिए भी एक स्वास्थ्य को जारी कर सको। This is the Yoga Sutra.
given by Rishi Patanjali. Next जो आता है वो है पूर्व मीमांसा, जिसको कर्मकांड भी बोलते हैं। तो पूर्व मीमांसा क्या कहता है कि वेद जो है वो इनफाइनाइट है, वो एवरलास्टिंग है, उनका कोई आदि नहीं, उनका कोई अंत नहीं, ये सनातन है और इनके अंदर पूरे विश्व का समग्र ज्ञान समाहित है। This is the Purva Mimamsa where all the knowledge is accumulated and kept. And the last, the sixth school of thought is Vedanta school of thought, which is also known as Uttar Mimamsa, which suggests the harmony of religions, oneness of God, nature and man. यहाँ पर स्थापित किया जाता है the principle of spiritualism, spirit, the principle of spirit also, which says कि there is a harmony amongst all. जो भी इस पृथ्वी पर जीवन है या जीवित है वो सब एक समान है, ये वेदांत का प्रिंसिपल कहता है। So here you have this six school of thoughts, जिसमें पहली आती है न्याय सूत्र, दूसरा आता है वैशेषिका सूत्र, तीसरा आता है सांख्य सूत्र, चौथा होता है योग सूत्र, पांचवा है पूर्व मीमांसा और छठवां है वेदांत, जिसे कहते हैं उत्तर मीमांसा। इसके अंदर अगर आप देखो तो ऋषि जिन्होंने ये कहा था वो पहले गौतम ऋषि थे जिन्होंने न्याय सूत्र दिया, फिर आए कंद ऋषि जिन्होंने वैशेषिका सूत्र दिया, कपिल मुनि आए जिन्होंने सांख्य योग के बारे में बताया, फिर पतंजलि ऋषि जिन्होंने योग कर्म के बारे में बताया, पूर्व मीमांसा लिखी गई जैमिनी ऋषि के द्वारा, और वेदांत जो है उत्तर मीमांसा, उसे लिखने के लिए अलग-अलग और भी छह लोगों ने मेहनत की। और ये छह लोगों में से पहले आदि गुरु शंकराचार्य जी थे जिन्होंने अद्वैत दर्शन दिया, उसके बाद माधवाचार्य जगतगुरु थे जिन्होंने द्वैत का दर्शन दिया, विशिष्ट द्वैत दर्शन दिया जगतगुरु रामानुजाचार्य ने, शुद्ध द्वैत दर्शन दिया जगतगुरु वल्लभाचार्य ने, द्वैत अद्वैत दर्शन दिया जगतगुरु निम्बकाचार्य जी ने, और अचिंत भेद अभेद ये दिया चैतन्य महाप्रभु जी ने। आपने इस्कॉन मंदिर देखा होगा, इस्कॉन मंदिर में जो चैतन्य महाप्रभु जी की मूर्ति रखी जाती है, ये उनके बारे में बात है। फिर अगर आप साउथ इंडिया चले जाए तो वहां पर आपको श्रीमद जगत गुरु रामानुजाचार्य जी की मूर्ति भी मिलेगी। जगत गुरु आदि गुरु शंकराचार्य जी के बारे में भी आप जानते हैं।
माधवाचार्य जी का उल्लेख ये बहुत राजाओं के समय में हो चुका है। जैसे तेनालीराम के समय में जगत गुरु माधवाचार्य जी एग्जिस्ट करते थे। फिर वल्लभाचार्य जी जो है, ये वैष्णव धर्म जो है वो वैष्णव धर्म के लीडर माने जाते हैं। निम्बकाचार्य जी जो है उन्होंने भी इसी प्रकार का ज्ञान प्रदर्शित किया। बेसिकली क्या होता है ना कि जब कोई व्यक्ति एक पुस्तक लिख के चला जाता है, उसकी कमेंट्रीज मतलब उसे सिंप्लीफाई करके लोगों तक पहुंचाना, वो भी एक बहुत भगीरथ कार्य कहा जाता है। It is an immense amount of knowledge which is required to be spread amongst people but through simplified words. अब ये सिंप्लीफाई करने के लिए जिस जिस काल की बात है उन उन काल में जो जो संत है, जो जो ऋषि है, उन्होंने अपने प्रयास किए और यही कमेंट्रीज आज हमें अलग-अलग पुस्तकों के द्वारा मिलती है। हम पढ़ चुके हैं वेद। वेद के अंदर VEDANG मतलब वेदों के छह अंग। उसके बाद हमने पढ़ा कि अलग-अलग छह स्कूल ऑफ थॉट्स हैं और ये जो छठी स्कूल ऑफ थॉट जिसको उत्तर मीमांसा बोलते हैं, उस उत्तर मीमांसा के अंदर और छह स्कूल ऑफ थॉट्स है, जिसमें द्वैत दर्शन, अद्वैत दर्शन दो, फिर विशिष्ट द्वैत और शुद्ध द्वैत ये दो और चार, और फिर द्वैत अद्वैत एंड अचिंत भेद अभेद, इस तरह से छह स्कूल ऑफ थॉट्स है। माय डियर स्टूडेंट्स, आपको ये पूरा टेबल एक बार आराम से गो थ्रू करना है। अलोंग विथ मैंने आपको ये भी मीनिंग बता दिया है कि कौन सी बुक में किस चीज का जिक्र किया गया है, किस चीज के बारे में फोकस किया गया है। फाइन, नेक्स्ट इसके बाद में आता है रिगार्डिंग वेदांत दर्शन। तो इसमें कहा जाता है द कॉन्सेप्ट ऑफ प्रस्थानत्रयी। अब प्रस्थानत्रयी का मतलब क्या है? एनी स्टडीज और commentaries on Brahmasutra, Bhagavad Gita and Upanishad. मतलब अगर इन तीन, तीन जहां भी आएगा संस्कृत में वहां यूज किया जाएगा संस्कृत का वर्ड त्रयी। और प्रस्थानत्रयी का मतलब है इन तीन अलग-अलग सूत्रों से, इन तीन अलग-अलग पुस्तकों से ज्ञान प्राप्त करके उसकी स्टडी करना, उसकी कमेंट्री लिखना, तो ये है प्रस्थानत्रयी। अब ये करने के लिए कोई भी व्यक्ति जो है उसे पहले जगत गुरु बनना पड़ता है और जगत गुरु बनने के बाद कोई भी एक ब्रांच जो है, जो हमने अभी देखी वेदांत की ब्रांच, उन वेदांत की ब्रांच को प्रमुख रख के उसकी कमेंट्रीज आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो please underline this things with me. The concept of Prasthanatrayi is significant where it is the study and commentary of Brahma Sutra, Bhagavad Gita and Upanishad.
अब जो आप टेबल दूसरा देख रहे हैं, ये टेबल कुछ इस प्रकार का है कि जिसके अंदर हम VEDANG जो हमने देखे थे ना, वो VEDANG के ऋषि जो है, उन्हें सिखाने वाले जो ऋषि है, उन्हें धारण करने वाले जो ऋषि है। देखिए इसमें होता क्या है ना कि स्कूल ऑफ थॉट्स बन जाती है, पर उन स्कूल ऑफ थॉट्स को एक्सेप्ट करके फिर उसके ऊपर रिसर्च करके उसे आगे बढ़ाने के लिए जो भी कार्य करता है वो ऋषि का नाम यहाँ पर दिया गया है। तो हमने पढ़ा था शिक्षा मतलब एजुकेशन, तो VEDANG शिक्षा जो है उसके बारे में बताया किसने? नटराज शिव। क्योंकि भले ही शिव जो हम देखते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश, मतलब महेश में जो शिव देखते हैं, वो जो नटराज शिव है वो है द फाउंडर ऑफ नाट्यशास्त्र। अब ये नाट्यशास्त्र मतलब साउंड ऑफ डमरू जो है उसके हिसाब से उन्होंने स्वरों को बांधा हुआ है और उन स्वरों से हम ज्ञान प्राप्त करते हैं जिसे हम शिक्षा कहते हैं। आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा, सी आप लोगों ने मूवीज भी देखी है, मूवीज में बहुत बार शिव तांडव स्तोत्र बजता है। शिव तांडव स्तोत्र में या फिर कहीं इधर उधर इंस्टाग्राम पे रील्स स्क्रॉल करते करते आपको स्वर सुनाई देते हैं, डम डम डमक डम डम डमक डम डम डमक डम। ये जो स्वर है, ये जो ताल है, इन्हीं तालों से ड प्लस अ प्लस अम या म, इस तरह से जो स्वर निकलते हैं, इन्हीं स्वरों से शब्दों की रचना हुई और इन्हीं शब्दों से हमें पूरा वेद समझने को मिला। दूसरा है व्याकरण। तो व्याकरण के ऋषि कौन है? पनिनी ऋषि है, और इन्होंने लिखा था सबसे पहले पाणिनि व्याकरणम। तो ये व्याकरण मतलब ग्रामर, और ये ग्रामर के बारे में लिखा किसने है? पनिनी ऋषि ने। इसके बाद में आते हैं ज्योतिष शास्त्र पे। तो ज्योतिष शास्त्र लिखने वाले कौन कौन है? तो ज्योतिष शास्त्र लिखा था पराशर ऋषि, जिन्होंने लिखा बृहत पराशरी। माय डियर स्टूडेंट्स, आप टेबल में देख रहे हैं कि मैं उच्चारण कुछ और कर रहा हूं और यहाँ नाम कुछ और लिखे हैं। दैट इज बिकॉज कि we follow the English pronunciation of the Sanskrit. तो इसके कारण क्या होता है, जो उसका सही पृथक्करण होना चाहिए वो बिगड़ जाता है। इसीलिए मैं आपके लिए वो संस्कृत के जो रियल वर्ड्स है उन्हीं वर्ड्स को यूज करके बता रहा हूं। इट इज बृहद, B R U H A D, Brihat Parashari.
दूसरे है गुरु शुक्राचार्य, जो गुरु है, दानवों के गुरु है, जिनका नाम गुरु शुक्राचार्य है, उन्होंने भी बनाई है। और उन्होंने क्या बनाई है? भृगु संहिता। ये जो भृगु संहिता है इसके अंदर गुरु शुक्राचार्य जी ने इसके बारे में ज्ञान दिया, ज्योतिष के बारे में। फिर आते हैं गर्ग ऋषि, जो गर्ग संहिता से अपना काम दिखाते हैं इन ज्योतिष। And dear students please remember, मैं ज्योतिष का मतलब सिर्फ एस्ट्रोलॉजी नहीं होता, ज्योतिष के अंदर ही एस्ट्रोनॉमी भी है। तो ग्रहों की दशा के साथ साथ ग्रह के अंदर मतलब हमारी दशा के बारे में इसमें सब लिखा गया है। और लास्ट है सूर्य सिद्धांत। द नेम इटसेल्फ सजेस्ट कि सूर्य सिद्धांत जो सूर्य की गति पे या सूर्य को फोकस में रख के लिखा गया शास्त्र है। उसके बाद में निरुक्त जो है वो धन्वंतरी देव का लिखा गया है, कल्प जो है जैमिनी ऋषि का लिखा गया है, और छंद जो है वो पिंगला ऋषि के द्वारा लिखे गए हैं। ये जो आप अभी सुना, ये थे VEDANG और VEDANG के ऋषिगण। So I conclude this much part over here. We will continue the other part in the next video. Thank you for listening to me very carefully. धन्यवाद।